Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम बात करेंगे oil india limited की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसके फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, किस तरह से इसके ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हो बाय अपने मोबाइल फ़ोन से, इसके बारे हम स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, फॉर्म को फिल करने से पहले हम चलेंगे इसकी पहले एलिजिबिलिटी कंडीशंस की तरफ, देन इसके बाद हम चलेंगे इसके ऑनलाइन प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं oil india limited की यहाँ पर नोटिफिकेशन की तरफ, जहाँ पर आपको देखने को मिलेगा oil india limited. अब फ्रेंड्स, यहाँ पर आपकी जो वैकेंसी है वो आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए इनवाइट की गई है, जो कि आपकी यहाँ पर रहेगी जूनियर असिस्टेंट एंड आपके असिस्टेंट टेक्निकल की। तो दोस्तों, यदि आप इस वैकेंसी को लेकर इंटरेस्टेड रखते हो, फॉर्म को फिल करना चाहते हो, फ्रेंड्स आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जो है वहाँ से सीधे ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। हम बात करें इसकी रिक्रूटमेंट ऑफ एलिजिबिलिटी कंडीशंस की, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर आपका जो oil india limited है उसमें आपका यहाँ पर पाइपलाइन शेपर असम में, ठीक है फ्रेंड्स। यदि आप असम के रहने वाले हो तो दोस्तों यहाँ पर आप जो है यहाँ पर आपको जोरहाट, गोलाघाट जो भी आपका यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। अब फ्रेंड्स, हम बात करें इसकी इंपॉर्टेंट डेट की, तो जो इसके ऑनलाइन आवेदन है वो 1 सितंबर से स्टार्ट हो चुके हैं और आवेदन करने की लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 21 सितंबर 2021 रखी गई है। फ्रेंड्स, हम बात करें इसकी एज लिमिट की, तो यहाँ पर आपकी जो एज है वो 21 सितंबर 2021 को कंप्लीट होनी चाहिए। बात करें इसकी मिनिमम एज की, तो यहाँ पर आपकी 18 ईयर एज रखी गई है और मैक्सिमम ईयर आपके यहाँ पर 30 ईयर एज रखी गई है। आपके जो भी एज के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन देखने को मिल जाता है। बात करें इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की, तो यहाँ पर जो है जनरल ओबीसी के लिए यहाँ पर दो सौ रुपये फॉर्म फीस रखी गई है। एस सी एस टी के लिए यहाँ पर कोई भी फॉर्म फीस नहीं रखी गई है। पेमेंट मोड आपका ऑनलाइन होगा। बात करें इसकी वैकेंसी डिटेल की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपका पोस्ट नेम, ट्रेड और आपका नंबर ऑफ वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपका पोस्ट रखा गया है असिस्टेंट टेक्नीशियन का और जूनियर इंजीनियर का। जिस पोस्ट के लिए यहाँ पर आप आवेदन करना चाहते हो आप आवेदन कर पाएंगे। ट्रेड आपको देखने को मिल जाता है, आपका इलेक्ट्रिकल है, कैथोडिक है, आप यहाँ पर देख पाएंगे। आपका नंबर ऑफ पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर टोटल पोस्ट यहाँ पर आपकी 62 रखी गई है। अब फ्रेंड्स, हम बात करें इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस की, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जूनियर के लिए यहाँ पर आपको टेंथ क्लास पास आउट होना चाहिए किसी भी बोर्ड से। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको पास यहाँ पर आपके 3 ईयर का आपको डिप्लोमा होना चाहिए, तो आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। बात करें असिस्टेंट टेक्नीशियन की, तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो टेंथ क्लास पास आउट है, यदि आपने टेंथ क्लास पास आउट कर रखी है किसी भी स्ट्रीम से, किसी भी यूनिवर्सिटी, तो आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। साथ ही आपके पास आईटीआई का रिलेवेंट आपके जो है इंस्टीट्यूट से प्रोवाइड हुआ आपका ट्रेड होना चाहिए। तो इस तरह से आप अपनी कंडीशंस को चेकआउट करेंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए हम चलते हैं इसकी ऑनलाइन आवेदन की तरफ। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर आपको देखने को मिलेगा oil india limited का लोगो। तो दोस्तों, यही वो वेबसाइट है जहां पर आपको आवेदन करना होगा। तो यहां पर आपको जो है करंट ओपनिंग आपको देखने को मिल जाती है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर अपनी जो भी करंट ओपनिंग है आपको देखने को मिल जाती है। अब आप यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आओगे, यहाँ पर आपको ओपनिंग देखने को मिलेगी, यहाँ पर आपको लिंक देखने को मिल जाता है, साथ ही आपका डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर एडवर्टाइज नंबर देखने को मिल जाता है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
अब जब आप यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो है लॉगिन वाला सेशन ओपन हो जाता है। यदि पहले आपने आवेदन कर रखा है आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे। यदि आपने पहले आवेदन नहीं किया है तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर नीचे आएंगे और आने के बाद यहाँ पर आपको रजिस्टर नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर आपका जो ऑनलाइन आवेदन है वो आप यहाँ पर कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर आपको पोस्ट सेलेक्ट करना है। तो आप जिस पोस्ट के लिए यहाँ पर आवेदन करना चाहते हो उस पोस्ट को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आपको जो है अपनी पोस्ट को यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपनी पर्सनल डिटेल आपको यहाँ पर देनी है। तो यहाँ पर अपना जो भी नेम है आप यहाँ पर अपना नेम एंटर करेंगे अपने टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग। उसके बाद जो भी आपके यहाँ पर वैलिड ईमेल आईडी है वो यहाँ पर आपको एंटर करनी है। उसके बाद जो भी आपका यहाँ पर मोबाइल नंबर है टेन डिजिट का वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। और करने के बाद दोस्तों यदि आपके पास अल्टरनेटिव फ़ोन नंबर है आप देना चाहते हो आप यहाँ दे सकते हो, नहीं आप इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना जेंडर आप चूज़ करेंगे, मेल है फीमेल। उसके बाद यहाँ पर अपनी कैटेगरी आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपकी कैटेगरी है आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपना नेशनलिटी चूज़ करेंगे, जो भी आपका नेशनलिटी हो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और करने के बाद यहाँ पर यदि आप डिसेबिलिटी पर्सन हो आप यहाँ पर येस नो करेंगे। करने के बाद यहाँ पर अपने यदि आप यहाँ पर येस करते हो आपको यहाँ पर डिसेबिलिटी यहाँ पर आपको चूज़ करनी होती है। यदि आप यहाँ पर एक्स सर्विसमैन हो तो आप यहाँ पर येस नो करेंगे। उसके बाद दोस्तों यदि आप येस करते हो आपको अपना पीरियड ऑफ सर्विस का आपको देना होगा। उसके बाद यदि आप जो है यहाँ पर oil india limited में यदि आपने ट्रेड से यदि आपने एन सी से पास करके तो आप यहाँ पर येस नो करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपको जो है येस नो करना है। और करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग ट्रेड आपको यहाँ पर देना होता है। देने के बाद यहाँ पर यदि आप ऑयल इंडिया में यदि अंडर हो, यदि आप डब्ल्यू सी एल में काम करते हो आप यहाँ पर येस नो करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आपको सिलेक्ट करना है तो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पर एंटर करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। करने के बाद जो जो भी आपके यहाँ पर डेट बर्थ है आप यहाँ पर देख पाएंगे, आपकी कैलकुलेट होकर आपके सामने शो हो जाएगी। Then उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो मेल आईडी है उस मेल आईडी पर आपका जो ओटीपी सेंड किया गया है उस ओटीपी को यहाँ पर मेंशन करना है। और करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कंटिन्यू करना है। इस तरह फ्रेंड्स आपके जो रजिस्ट्रेशन है वो रजिस्ट्रेशन आपका यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाता है। अब फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपके सामने फोर स्टेप ओपन हो जाता है, जिसमें यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाती है। Then उसके बाद अपनी बेसिक डिटेल आपको देनी होगी और थर्ड में आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन का आता है, जिसमें आपको देनी होगी अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन। और फोर में आपका जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड है उसको आपको अपलोड करना होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर अपना जो है एप्लीकेशन को आप चेकिंग चेकिंग करेंगे और करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू करना है। अब फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपका जो डाटा है वो यहाँ पर आपका ग्रीन लाइन में सेव्ड हो जाएगा सक्सेसफुली। उसके बाद दोस्तों जो भी आपका फादर नेम है वो फादर नेम आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। Then उसके बाद अपना मदर का नेम आप, आप यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना मैरिटल स्टेटस आपको सिलेक्ट करना है, आप मैरिड है सिंगल है आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे।
अब फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपना जो भी परमानेंट एड्रेस है वो आपको यहाँ पर देना होगा। उसके बाद जो आपका यहाँ पर परमानेंट एड्रेस है, आपको एड्रेस फर्स्ट और सेकंड में आपका जो भी कंप्लीट एड्रेस है वो आपको यहाँ पर देना होगा। अब फ्रेंड्स उसके बाद आता है आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन। तो आपका जो भी रेलवे स्टेशन है आपके नियर में जो पड़ता है उसका यहाँ पर आपको नेम मेंशन करना होगा। करने के बाद यहाँ पर आपका सिटी या डिस्ट्रिक्ट है उसका यहाँ पर आपको नेम एंटर करना है। करने के बाद आपको यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर अपना जो भी स्टेट है आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। करने के बाद आपका जो भी पिन कोड है आप यहाँ पर एंटर करेंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आता है आपका कोरस्पॉन्ड एड्रेस। तो यहाँ पर यदि आपका प्रेजेंट एड्रेस और कोरस्पॉन्ड एड्रेस सेम है, आप यहाँ पर सेम एज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये जो है आपका यहाँ पर सेम हो जाएगा। अब फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपको नीचे आना है और आने के बाद यहाँ पर आपको सोशल कैटेगरी डिटेल ओपन होती है, जिसमें यहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट आपका जो भी नंबर है वो आपको ऊपर देना होगा। और देने के बाद जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट है उसकी इशू डेट आप कब हुई है आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। देने के बाद आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट जो है आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट ओनली पीडीएफ में ही यहाँ पर आप अपलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपका पीडीएफ साइज एक एमबी के बीच में होना चाहिए। तो इस तरह से आप यहाँ पर अपलोड करेंगे ग्रीन लाइन में और अपलोड करने के बाद आप यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। अब फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपकी जो बेसिक डिटेल है यहाँ पर आपकी सक्सेसफुल हो जाएगी सेव। अब देन उसके बाद थर्ड ऑप्शन आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन आएगा। तो यहाँ पर अपना जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अपने टेंथ की मार्कशीट है तो उसकी यहाँ पर आपका बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नेम आपको यहाँ पर देना होगा। देन उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना जो है अपना सब्जेक्ट कौन सा है आप यहाँ पर एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपना पासिंग ईयर आपको सिलेक्ट करना है। तो आपका पासिंग ईयर है यहाँ पर कौन सा है आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो भी आपकी टेंथ की मार्कशीट है, ठीक है दोस्तों, वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। और उसके बाद आपकी जो भी मार्कशीट है उसको यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर अपनी टेंथ की मार्कशीट को आप अपलोड करेंगे पीडीएफ साइज़ में। तो दोस्तों यहाँ पर अपनी लेंथ आप देख सकते हो एक एम बी के बीच में यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर मेरा डिप्लोमा आपको सिलेक्ट करना है। आपने डिप्लोमा यहाँ पर क्या कर रखा है आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपना जो भी बोर्ड या इंस्टीट्यूट है उसका यहाँ पर आपको नेम मेंशन करना होगा। करने के बाद यहाँ पर अपना जो भी सब्जेक्ट है आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपना पासिंग ईयर आप सिलेक्ट करेंगे। जो भी आपका पासिंग ईयर हो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। करने के बाद यहाँ पर परसेंटेज आप यहाँ पर एंटर करेंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना जो भी ट्रेड है आपने आईटीआई पास कर रखी है उसका यहाँ पर आपको जो है आपको पीडीएफ अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर अपने पीडीएफ आप अपलोड करेंगे और करने के बाद यहाँ पर आपको सेव एंड कंटिन्यू करना है। अब फ्रेंड्स इस तरह से आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आपका यहाँ पर डाटा सेव सक्सेसफुल हो जाएगा। और उसके बाद भी यहाँ पर अपना जो भी डॉक्यूमेंट है आपको अपलोड करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अपना जो भी फोटो है लेटेस्ट फोटो आपको अपलोड करना होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो अपना फोटो का साइज आप यहाँ पर जेपीजी और पीएनजी में आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो जो भी आपका फोटो का साइज है आपका 200 के बी के बीच में होना चाहिए। डायमेंशन आप यहाँ पर देख सकते हो 100 पिक्सल और मैक्सिमम आपका यहाँ पर 150 पिक्सल के बीच में आपका यहाँ पर फोटो का साइज होना चाहिए। तो आप यहाँ पर चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। करने के बाद आप यहाँ पर जो भी फोटो है उसको सिलेक्ट करना है और करने के बाद आप यहाँ पर ग्रीन लाइन में अपलोड करेंगे। तो जो भी आपका फोटो है अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आता है आपका सिग्नेचर। तो दोस्तों जो भी आपका सिग्नेचर है आप यहाँ पर अपलोड करेंगे तो आपका सिग्नेचर भी आपका यहाँ पर जेपीजी और जेपीजी में होने चाहिए और मैक्सिमम साइज आपकी 200 के बी के बीच में होने चाहिए। तो इस तरह से अपने फोटो एंड सिग्नेचर आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। करने के बाद आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को आपको आपको यहाँ पर जो है पीडीएफ फाइल अपलोड करनी होगी। तो आपका जो भी आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, जो भी आपके, तो आप डेट ऑफ बर्थ के रूप में अपनी टेंथ की मार्कशीट भी आप यहाँ पर अपलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आपको अपलोड करना है और करने के बाद जो भी आपका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज रजिस्ट्रेशन कार्ड है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। और करने के बाद यहाँ पर आपको अपलोड करना है। और यदि आप एम्प्लॉयमेंट है तो आप यहाँ पर येस नो करेंगे। और करने के बाद दोस्तों ये आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन दिखाई दे रहा है, इस डिक्लेरेशन को अच्छे से रीड करना है और करने के बाद जो है आपको इसको अंडरटेकिंग करना है। तो इस तरह से इसको राइट टिक करना है और करने के बाद आप यहाँ पर प्रीव्यू एंड सबमिट करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपका जो प्रीव्यू है आप यहाँ पर प्रीव्यू कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपकी जो भी कंडीशन आपने दी है, जो भी आपने डिटेल यहाँ पर फिल की है, उसको आपको अच्छे से रीड करना है। और करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबमिट वाला ऑप्शन। तो दोस्तों यहाँ पर आप सबमिट करेंगे। यदि आप अपनी जो भी डिटेल आपने फिल की है, यदि आपने लगता है कि कोई भी आपने डिटेल जो है गलत फिल कर दी है, तो आप यहाँ पर जो है एरो वाला निशान दिखाई दे रहा है आपको एडिट डिटेल, तो इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जो भी आपने जानकारी गलत फिल की है उसको यहाँ पर आपको री एंटर करना है और एडिट करना है। और एडिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको रेड कलर में सबमिट करना है। तो आपको यहाँ पर सबमिट करने के बाद आपकी जो भी डिटेल है वो आपकी जो है फाइनली सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। उसके बाद आप जो भी अपने डॉक्यूमेंट है उसमें आप कोई भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो है सबमिट करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ओके करना है।
तो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपको स्टेटस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपका पेमेंट है, यदि आपने पेमेंट किया है तो आप यहाँ पर देख पाएंगे application has been successfully submit. तो यहाँ पर आपका जो है आपको देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप जो है oil india limited का फॉर्म फिल कर पाएंगे बाय अपने मोबाइल फ़ोन से। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया है।
दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों मिलते किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।